Namshkar Dosto, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो हमारा reverse forward starter के Control Wiring के बारे में है। दोस्तों इसका पावर wiring हमने लास्ट वीडियो में सीख लिए थे, ठीक है। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो उस वीडियो को आप देख सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, ठीक है। इस वीडियो में हम केवल Control Wiring करना सीखेंगे। देखिए दोस्तों, यदि हमें reverse forward starter बनाना है तो हम यहाँ पे दो कॉन्टेक्टर यूज़ करते हैं, एक तो reverse कॉन्टेक्टर और दूसरा forward कॉन्टेक्टर, ठीक है। और मोटर के प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे एक ओवरलोड रिले का उपयोग करते हैं, ठीक है दोस्तों। अब यदि हमें मोटर को चालू करना होता है तो उसके लिए हम forward पुश बटन का उपयोग करते हैं, और यदि हमें मोटर को reverse डायरेक्शन में चलाना है तो हम reverse पुश बटन का उपयोग करते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक स्टॉप पुश बटन का इस्तेमाल करते हैं। यदि हमें मोटर को बंद करना हो तो इस पुश बटन को प्रेस करके हम मोटर को बंद कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इन सभी को कंट्रोलिंग करने के लिए यहाँ पर हम एक कंट्रोल एमसीबी लेंगे, ठीक है। इस कंट्रोल एमसीबी के आउटगोइंग टर्मिनल से हम पावर सप्लाई को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा एमसीबी है इसके इनकमिंग टर्मिनल पे पावर सप्लाई दे देते हैं। तो यहाँ पर मैंने फेज सप्लाई और यहाँ पे न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट कर दिया। दोस्तों ये जो हमारा कॉन्टेक्टर होती है इनमें देखिए यहाँ पर ए वन टर्मिनल है और यहाँ पर ए टू टर्मिनल, ठीक है। तो ए टू टर्मिनल पे हमें न्यूट्रल सप्लाई देना होता है और ए वन टर्मिनल पे फेज सप्लाई देना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसके ए टू टर्मिनल पे न्यूट्रल सप्लाई को दे देते हैं, ठीक है। इसको न्यूट्रल सप्लाई देने के बाद ये जो दूसरा कॉन्टेक्टर है इसको भी हम न्यूट्रल सप्लाई दे देते हैं, ठीक है। अब हमें फेज सप्लाई लेके जाना है। अब हमें फेज सप्लाई को क्या करना है, यहाँ से ले जाके ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट करना है, ठीक है। लेकिन इनके बीच में हम इन सभी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट को भी जोड़ते हुए लेके जाएंगे, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और जो हमारा ओवरलोड रिले है उसके पंचानवे नंबर टर्मिनल के साथ कनेक्ट करना है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इस टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। अब देखिए ये जो 96 नंबर का टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो स्टॉप पुश बटन है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे, ठीक है। अब जो स्टॉप पुश बटन है हमारा उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो forward पुश बटन है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, ये जो हमारा forward पुश बटन है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो reverse कॉन्टेक्टर है उसके एनसी टर्मिनल के साथ कनेक्ट करना है, ठीक है, इस टर्मिनल पे। तो हम यहाँ पे एक वायर को कनेक्ट करके इस टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद में ये जो हमारा reverse कॉन्टेक्टर है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ये जो हमारा forward कॉन्टेक्टर है इसके ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट करना है, ठीक है। तो हम यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इस टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर हमने reverse कॉन्टेक्टर के एनसी कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल क्यों किया है दोस्तों, उसके बारे में आप थोड़ा सा जान लीजिए। ये जो हमारा forward कॉन्टेक्टर है यदि ये चालू है तो उस कंडीशन में हमारा जो reverse कॉन्टेक्टर है वो चालू नहीं होना चाहिए, ठीक है। सेम टू सेम यहाँ पर होता है, यदि हमारा reverse कॉन्टेक्टर चालू है तो हमारा forward कॉन्टेक्टर चालू नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसी के इंटरलॉकिंग के लिए हमने यहाँ पर एनसी कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल किया है, ठीक है दोस्तों।
अब देखिए ये जो हमारा forward कॉन्टेक्टर था इसको हमने फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब यदि हम इस forward पुश बटन को प्रेस करते हैं तो हमारा जो forward कॉन्टेक्टर है वो चालू हो जाएगा, ठीक है। और जैसे इसको रिलीज करेंगे तो तुरंत ही बंद हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसको होल्ड करके रखने के लिए यहाँ पर हमें होल्डिंग सर्किट बनाना पड़ता है, ठीक है। तो होल्डिंग सर्किट बनाने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा स्टॉप पुश बटन है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके इस कॉन्टेक्टर के एनओ टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद अब ये जो हमारा एनओ कॉन्टैक्ट है उसके जो आउटगोइंग टर्मिनल है यानी कि तिरालीस नंबर, इस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट करना है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हमारा जो कॉन्टेक्टर है उसका होल्डिंग सर्किट बन गया। अब देखिए दोस्तों, ये जो हमारा forward कॉन्टेक्टर था इसका कंट्रोलिंग हो गया है, ठीक है। अब हमें reverse कॉन्टेक्टर का कंट्रोलिंग करना है। अब ये जो हमारा reverse पुश बटन है इसको हम इस forward पुश बटन के पैरेलल में कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इस टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, यानी कि हमारा जो पुश बटन है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे देंगे, ठीक है। अब जो आउटगोइंग पावर सप्लाई है उसको हम कहाँ ले जाएंगे, ये जो हमारा forward कॉन्टेक्टर है उसके एनसी कॉन्टैक्ट पे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इसको कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। अब जो एनसी कॉन्टैक्ट का आउटगोइंग टर्मिनल है ये बत्तीस नंबर टर्मिनल वाली, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके हमें इस कॉन्टेक्टर के ए वन टर्मिनल पे लेके जाना है। तो यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करते हैं और उसको ले जाके ए वन टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब हमें इस कॉन्टेक्टर को भी होल्ड करा के रखना है, ठीक है। तो इसके लिए भी होल्डिंग सर्किट बना देते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसका एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। अब इस एनओ कॉन्टैक्ट पे पावर सप्लाई ले जाने के लिए हम यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इस टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब जो इसका आउटगोइंग टर्मिनल है यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इस टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, यानी कि हमने ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा जो reverse forward starter का Control Wiring है वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब जो हमारा स्टार्टर है वो कैसे वर्क करेगा उसके बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हमें मोटर को स्टार्ट करना है। तो मोटर को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले हमें इस एमसीबी को ऑन करना पड़ेगा, ठीक है। इसको ऑन करते ही यहाँ पे आप देख रहे हैं कुछ लाइन ग्लो हो गई। दोस्तों यहाँ पे जितने भी लाइन ग्लो हो रहे हैं उन उन टर्मिनल पे हमारा पावर सप्लाई रहेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो हमारा स्टार्ट पुश बटन था इसके आउटगोइंग टर्मिनल पे पावर सप्लाई आगे फ्लो नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि ये जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है इसमें एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करने से क्या होगा, पावर सप्लाई आगे फ्लो नहीं होता है, ठीक है। सेम टू सेम इसमें भी होता है, इसमें भी पावर सप्लाई आगे फ्लो नहीं हो पाएगा क्योंकि इसमें भी एनओ कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें यदि मोटर को forward डायरेक्शन में चलाना है तो क्या करेंगे, इस पुश बटन को प्रेस करेंगे। जैसे इसको प्रेस करते हैं तो हमारा जो हमारा जो forward कॉन्टेक्टर है वो ऑन हो जाएगी, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए इस टर्मिनल पे चली जा रही है, ए वन टर्मिनल पे, ठीक है। और यहाँ पे हमारा एक वायर लूप था इस एनओ कॉन्टैक्ट के साथ। जैसे ही ये कॉन्टेक्टर ऑन होती है तो क्या होगा, एनओ कॉन्टैक्ट एनसी बन जाएगा और पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होने लगेगा, ठीक है। अब यदि हम इस पुश बटन को रिलीज भी कर देते हैं तो हमारा कॉन्टेक्टर ऑन ही रहेगा, ठीक है दोस्तों। अब यदि हमें मोटर को बंद करना है तो हम इस पुश बटन को प्रेस करेंगे। जैसे ही इसको प्रेस करेंगे तो हमारा मोटर बंद हो जाती है, ठीक है। और इस पुश बटन को रिलीज करने पर हमारा पावर सप्लाई नॉर्मल हो जाएगी, ठीक है। अब यदि हमें मोटर को reverse डायरेक्शन में चलाना है तो हमें इस पुश बटन को प्रेस करना पड़ेगा। जैसे इसको प्रेस करते हैं तो हमारा जो reverse कॉन्टेक्टर है वो चालू हो जाएगी, ठीक है दोस्तों।
अभी यदि हमारा reverse कॉन्ट्रैक्टर चालू है, उस कंडीशन में यदि हम forward पुश बटन को प्रेस भी करेंगे तो हमारा forward कॉन्ट्रैक्टर चालू नहीं होगा। क्यों नहीं चालू हुआ? क्योंकि यहाँ पे हम इंटरलॉकिंग करके रखे हैं, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे हमारा मोटर रनिंग कंडीशन में, ठीक है। अब यदि किसी कारण से हमारा जो मोटर है वो ओवरलोड कंडीशन पे ट्रिप होता है तो क्या होगा, ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है वो एनसी से एनओ बन जाएगा, ठीक है। एनओ बनते ही क्या होगा, पावर सप्लाई आगे फ्लो नहीं हो पाएगा और जो हमारा मोटर है वो बंद हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। अब यदि हमें पावर सप्लाई को नॉर्मल करना है तो हमें इस रीसेट पुश बटन को प्रेस करना पड़ेगा। इसको प्रेस करते ही हमारा जो कंट्रोल सप्लाई है वो रीसेट हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से हमारा जो reverse forward starter होती है उसका Control Wiring करते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।